मिर्ज़ा ग़ालिब उर्दू के प्रसिद्ध शायर। मिर्ज़ा ग़ालिब के पिता का नाम अब्दुल्ला बेग था। ग़ालिब जब पाँच वर्ष के थे, तभी उनके पिता चल बसे। शायरी में ग़ालिब की रुचि बचपन से ही थी। सबसे पहले उन्होंने फ़ारसी में लिखना शुरू किया। इसके बाद फ़ारसी में उर्दू का मिश्रण करके शायरी कागज़ों पर उकेरनी शुरू कर दी। मिर्ज़ा ग़ालिब उर्दू sahitya के सर्वश्रेष्ठ कवि रहे हैं। जिस प्रकार हिंदी sahitya में गोस्वामी तुलसीदास को सम्मान दिया जाता है, वैसा ही स्थान उर्दू sahitya में ग़ालिब का है। गद्य हो या पद्य, दोनों शैलियों पर उन्हें सम्मान अधिकार प्राप्त है। अद्भुत कल्पना शक्ति, विलक्षण वाक्य विन्यास, हास्य व्यंग्य प्रियता, दार्शनिक चिंतन, भाषा का अनूठा सौंदर्य और गहरी भाव व्यंजना उनकी शायरी में एक साथ देखने को मिलती है। उनकी रचनाओं में गज़लें अधिक मिलती हैं। ये बात अलग है कि ग़ालिब ने अधिक नहीं लिखा, परंतु फिर भी कलात्मक उत्कृष्टता के कारण उर्दू अदब में उनका प्रमुख स्थान है।